hello friends, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों, आज मैं आप सभी के सामने बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी और शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ बनाने जा रही हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ, जिस लेडीज़ों की डिलीवरी होती है उसके बाद हम उनको ये बना के देते हैं, जिससे उनके शरीर में ताकत बनी रहे और बहुत ही ये पौष्टिक होता है। तो आज मैं वही बनाऊंगी। इसको सर्दियों का सीज़न चल रहा है, आप अभी भी बना के वैसे भी खा सकते हैं, बहुत ही शरीर के लिए बढ़िया है ये। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे सामान हमारा रेडी है। सामान में हमने ले लिया है पचास ग्राम गोंद लिया है, किशमिश ले ली है, मखाने ले लिए हैं, छुआरे ले लिए हैं, छुआरे की गुठली हटा दी है हमने और छील लिए हैं छुआरों को। काजू ले लिए हैं जो हमने कट कर लिए हैं, बादाम है उनको भी हमने कट कर लिया है और सूखा नारियल है उनको भी हमने कट कर लिया है। तो ये सामान लिया है हमने दोस्तों। तो आज हम बनाने जा रहे हैं dry fruits pak. कढ़ाई रख ली है, कढ़ाई में हम दो बड़े चम्मच घी ऐड कर देंगे। और दोस्तों, अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पे अच्छी रेसिपियाँ देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन क्लिक करना ना भूलिएगा। तो यहाँ पे ये अब देखिए घी गर्म हो चुका है, तो गोंद को डाल देंगे हम। गोंद अच्छी तरीके से भून लेंगे घी में। दोस्तों, इस चीज़ को आप अपने घर पे ज़रूर बनाइए, क्यों ये शरीर की हड्डियों के लिए और आपकी शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। सर्दियों का मौसम चल ही रहा है, सर्दियों का ही एक ऐसा मौसम होता है दोस्तों जिसमें हम अच्छे से खाते हैं। अब इसको गोंद को हम निकाल लेंगे। सर्दियों का मौसम है, बढ़िया ये चीज़ें खाइए घर पे बना के, जिससे आपकी शरीर में गर्माहट भी जाएगी। अब ये मखाने हैं, मखानों को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे बढ़िया सा अच्छी तरीके से। जब भी आपका मन हो आप इसको बना के खा सकते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद है और बहुत ही टेस्टी भी लगता है। ये मखाने भी भुन चुके हैं, इनको एक बाउल में निकाल लेंगे। तो चलिए दोस्तों, उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे गुड़। गुड़ यहाँ पे हमारा 200 ग्राम लिया है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी हमने यहाँ एक गिलास लिया है। अब इसको चलाएंगे जब तक हमारा ये अच्छे से गुड़ मेल्ट नहीं हो जाता। इसको हम इस तरीके से चलाएंगे। तो यहाँ पे देखिए गुड़ हमारा मेल्ट हो रहा है, इसको चलाते रहेंगे।
अब जो ये मखाने हमने भुने थे उसको डाल देंगे, गोंद को डाल देंगे, बादाम, काजू, छुआरे और ये सूखा नारियल, किशमिश, ये खसखस है और ये आधी चम्मच हल्दी है। अब इसको हम मिला लेंगे अच्छी तरीके से, इसको हम मिला लेंगे और चलाते रहेंगे, जिससे हमारे अच्छे से ड्राई फ्रूट्स और बढ़िया से हमारी dry fruits pak बन के रेडी हो। ये देखिए बढ़िया सी खुशबू आ रही है पूरे kitchen में। आप भी ज़रूर बनाइएगा दोस्तों, बहुत ही बढ़िया है ये। खाने में तो टेस्टी है ही है, हेल्दी भी बहुत है, शरीर के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। अब इसको हम चला रहे हैं इस तरीके से। यहाँ पे ये देखिए बनके हमारा रेडी हो चुका है dry fruits pak. तो इसमें अब हमने एक गिलास पानी और ऐड कर दिया है। इसको चलाएंगे। तो देखिए दोस्तों, इसमें बॉईल आ चुका है। हमने एक गिलास पानी डाल के इसमें बॉईल किया है इसको। इसमें मखाने हैं और जो बाकी की ड्राई फ्रूट्स डाले हैं इसमें, इसलिए जो इसमें पक जाएंगे। इसको हम बॉईल हो रहा है और ये बनके रेडी हो चुका है दोस्तों। ये देखिए गर्मा गर्म इसको खाइए, एंजॉय कीजिए। बढ़िया हमारा dry fruits pak बनके रेडी हो गया है। एक बाउल में सर्व करेंगे इसको हम। दोस्तों अगर आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और मुझे ऐसे ही कमेंट करके बताते रहें। धन्यवाद दोस्तों, फिर से मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद, बाय बाय।